Voter ID card, अगर आप नया voter ID card बनवाते हैं तो कौन-कौन से Documents हैं जिनकी आपको ज़रूरत होती है, आज की इस वीडियो में वो मैं आपको बताने वाली हूँ। साथ ही उन Documents में ऐसे कौन-कौन से Documents हैं उस लिस्ट में जो आपके voter ID card बनवाने में काम आ सकते हैं, और साथ ही एलिजिबिलिटी क्या है, कब आप voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में वो भी हम देखने वाले हैं। तो इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने education and sarkari documents channel पर, जहां पर मैं आप लोगों के लिए वीडियोस लेकर आती हूं स्कूल कॉलेज एडमिशन से लेकर जॉब तक के अपडेट, साथ ही सरकारी Documents के साथ साथ सरकारी स्कीम्स और सरकारी बेनिफिट्स के बारे में। तो आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं voter ID card की। सबसे पहले एलिजिबिलिटी जान लेते हैं। Voter ID card यानी कि आपका पहचान पत्र, वोटर पहचान पत्र, जिसके जरिए आप वोट डाल सकते हैं। तो अगर आप voter ID card बनवाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए, यानी कि भारतीय नागरिक होने चाहिए। आपकी उम्र 18 साल या इससे ऊपर होनी चाहिए, तभी आप voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इंडिया में जो एज है वो डिफाइन है, 18 साल के बाद ही वोटर की एज होनी चाहिए। ये हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है। और must have a permanent address, और आपका कोई ना कोई परमानेंट एड्रेस होना चाहिए, तो वहां से आपका voter ID card बन जाएगा। तो अब देख लेते हैं, ये तो हमें पता चल गया कि कैसे बनेगा, मतलब कौन-कौन से, कि कब बन सकते हैं, कब अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कौन-कौन से Documents हैं जो आपको चाहिए। तो अगर आप voter ID card के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको चाहिए प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, यानी कि कोई ID proof, proof of address यानी address proof, resident proof, photographs, और कई बार आपसे बर्थ सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट भी मांग लेते हैं, तो वो भी डिटेल्स हम यहाँ पर देखने वाले हैं। सबसे पहले बात करें address proof की, तो address proof में आप डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं Aadhaar card, अपने पासपोर्ट की कॉपी दे सकते हैं, या फिर कोई गैस कनेक्शन का बिल हो, वाटर कनेक्शन बिल हो, राशन कार्ड या फिर बैंक पासबुक। ये सभी Documents आपके चल जाते हैं address proof के लिए। अगर हम बात करें प्रूफ ऑफ एज में, तो प्रूफ ऑफ एज में आप टेंथ का सर्टिफिकेट दे सकते हैं, या फिर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट हो, या PAN card, Aadhaar card, driving licence, passport की कॉपी या फिर किसान कार्ड। अब बात करते हैं अगर हम ID proof की, तो ID proof में आप पैन कार्ड दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, ration card, passport copy, bank passbook, अपना टेंथ का सर्टिफिकेट, स्टूडेंट आईडी कार्ड या Aadhaar card. तो ये सारे Documents आपके चल जाएंगे आईडी कार्ड, ID proof में। और इसके अलावा address proof और बर्थ सर्टिफिकेट के लिए मैंने आप लोगों को Documents बता दिए हैं। तो ये थे दोस्तों Documents के लिस्ट जो आपको जरूरत पड़ती है जब आप voter ID card के लिए अप्लाई करते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं कि voter ID card online कैसे अप्लाई करते हैं तो वो वीडियो भी चैनल पर अपलोड कर दी गई है, आप जाकर देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तो अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। साथ ही वीडियो को लाइक और Share करें। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।